इन्टेक्स के जॉगर भी प्लुटूथ वायरलेस ओन एर हेड़फोन्स की और इन headphones की कुछ खासियत है जो इन headphones को 1,000 रुपेस के budget में best headphones बना देती है इस वीडियो में हम जानेंगे इससे पहले आप कुछ specifications के आपर पढ़ सकते हैं और कुछ specifications मैं आपको बता देता हूँ तो इसमें जो आपको 300 mAh के battery देखने को मिलती है और इसमें जो सबसे premium चीज़ है इसमें एक display देखने को मिलता है और इसके साथ-साथ इसमें आपको एक AUX cable का भी option देखने को मिलता है तो unboxing के लिए हम box को open किये तो सबसे पहले हमें headphones देखने को मिलता है इसके अलावा हमें जो है एक charging cable देखने को मिलती है जो की USB to Micro USB charging cable है और आप इसे अपने charger phone के charger के साथ connect करके इस headphones को charge कर सकते है और इसकी build quality ठीक ठाक से है, plastic से, I mean decent से build quality है और इसकी length जो है 1 meter के आसपास है इसके अलावा हमें documentation के नाम पे कुछ paper work देखने को मिलता है जो की quick start guide है, आप इसे read कर सकते हैं, वीडियो को pause करके anytime और read कर लिजेगा अगर आप खरीदना चाहते हैं, क्योंकि काफी कुछ चीज़ें आपको देखने को मिलते है इसके अलावा और कुछ हमें देखने को नहीं मिलते हैं, हम side में रखते हैं सारी चीज़ें और headphones की तरफ नजर डालते हैं, तो headphones में हमें decent से headphones देखने को मिलते हैं I mean, build quality है, वो decent सी है, बट जब आप इसे हाथ में लेंगे तो काफी premium देखने को मिलता है travel के time पे भी काफी helpful होगा, आपके लिए काफी lightweight है, और इसे आप extend कर सकते हैं कुछ इस तरह से और इसके अलावा आपको टॉप में यह part है, यह rubber का बना हुआ है, तो यह stretch हो जाता है, तो आप easily stretch कर सकते हैं और किसी भी size में fit हो जाएगा, किसी के लिए भी काफी helpful है, और काफी चीज़ें इसमें देखने को मिलती है, इसके अलावा हम इसके build quality की बात करते हैं, तो build quality प्लास्टिक की है, चुकि आप 1000 रुपीज में उससे ज्यादा आप expect कर भी नहीं सकते हैं, उपर का part जो से रब कर सकते हैं, उसके अलावा आपको एक modes की button देखने को मिल जिससे आप modes change कर पाएंगे, और आपको जो है next or previous buttons, volume up or down buttons देखने को मिलती हैं, आप अगर power button on करेंगे तो display on हो जाएगा, जिसमें आपको battery percentage दिखाया जाता है, कितनी battery बच्चे होई है, जो कि काफी helpful है, उसके न दूसरा है, आप अपने smartphone में connect सकते हैं, या कहीं भी connect कर सकते हैं, उसके बाद जो है आप play कर पाएंगे, इसको wired headphone की तरह use कर पाएंगे, तो एक काफी अच्छी चीज़ है, अगर headphones की battery down होती है, तो आप इसे wired headphone की तरह use कर पाएंगे, उसके साथ साथ आप इसमें आप micro SD card लगा के भी music play कर सकते हैं, और आपको charging का port देखने को मिल जाता है, उसके बाजू में, और side में ही आपको LED का जो notification icon है, वो देखने को मिलता है, तो अगर आप यहां से on कर सकते हैं, और pair कर सकते हैं, अपने smartphone या दूसरे device के साथ, तो हम sample के लिए आपको pair कर कर के दिखाया किस तरह से काम करेगा, तो इसको आप on कर लिए, slide कर गया, on कर सकते हैं, आप इसको slide करेंगे, तो battery दिखाने लगेगा, display में, display on हो जाएगा, तो इससे आप समझ सकते हैं, कि headphone on हो जोगा है, इसका Bluetooth mode on हो जोगा है, अगर Bluetooth mode में है, उसके बाद आप अपने device का Bluetooth on कर लिजे, और आप सर्च करेंगे, तो आपको मिल जाएगा, जोगर भी, उसको आप पैर कर लिजे, headphones के साथ, और जोगर भी को पैर करने के बाद, आपको बस simply करना कुछ नहीं, अपने दूसरे device से headphone, I mean, phone से आपके music play कर देना है, phone हो या PC हो या laptop हो, कुछ भी हो, जहाँ ब्लूटू के पास लेके चलते हैं, जो natural audio आप सुन सकते हैं, इस तरह से कुछ वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत सुक्री, अगर वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को लाइक कीजिए, हैट वोल्स पसंद आया, तो आप डिस्क्रिप्शन की लिंक को फॉलो करके बाइक कर सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अगर आप जो की उपीनियने कामेंट करके बताईएगा, और वीडियो को शेयर करजिएगा अपने सब्सक्राइब की दोस्तों के साथ, फिलाल ग्लेस वीडियो में इतना ही, बबाई, सी यू नेक्स्ट टाइम